तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung की जो One Hand Operation app होती है, जिसके अंदर आप स्वाइप गेजर को यूज कर सकते हैं, बोल सकते हैं साइड गेजर को यूज कर सकते हैं और उसमें बहुत अच्छे अच्छे शॉर्टकट्स लगा सकते हैं। तो उसी के अंदर एक नया अपडेट आया और कमाल का एक नया फीचर वहां पर जोड़ दिया गया है, जो कि मुझे बहुत पसंद है दोस्तों। आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ One Hand Operation के बारे में, नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल के यहाँ पर गुड लक के मॉड्यूल में। गुड लक के मॉड्यूल में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है फैमिली वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर जाएंगे आप फैमिली पे, यहाँ पर आपको मिलेगा One Hand Operation का। उसके बगल में आपको जो यहाँ पर साइन दिख रहा होगा, यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे वहां पर आपको अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको उसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करेंगे तो ये अपडेट होने के बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा क्या नए अपडेट आए हैं। इसमें जो सबसे पहले जो नया फीचर दिया गया है, add new feature more screen keyword keyboard shortcut, मत की यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया गया है मूव स्क्रीन करके, और उसके बाद वहां पर इंप्रूव किया गया क्विक टूल्स को और कुछ बग्स को फिक्स किए गए हैं। तो आपको उसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के दोस्तों उसके बता दूं क्या नया फीचर आया। इसका नया फीचर ये है, मान लीजिए आप यहाँ पर हैं और आपको कोई यहाँ पर किसी चीज को जूम करके देखना है, तो आपको सिंपली उसको यहाँ से किसी ऑप्शन में, जिस ऑप्शन पे लगाएंगे तो ये मूव अप वाला ऑप्शन वर्क कर रहा है। तो आप देखेंगे आपको जहां जाना है आपको उस पर वहां ले जाइए अपने फिंगर को और वो चीज़ वहां पर बड़ी हो जाएगी। जैसे कि मैं यहाँ पर वन पे आ जाऊँ, जैसे मैं यहाँ पर इसको ट्रैक करूंगा, मैंने यहाँ सेट कर लिया है और मुझे यहाँ पर आ गया वन पे, तो आप देखेंगे वन दिख रहा है ऊपर। अगर मुझे टाइम वाइम देखना है तो एक एक चीज़ आपको यहाँ पर जूम होकर दिख रही होगी, आप देख सकते हैं। तो ये ऐसा वर्क करता है मूव अप वाला फीचर। तो उसको कैसे लगाएंगे तो ये बता दूं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है यहाँ पर अपने One Hand Operation वाली ऐप में। यहाँ जाने के बाद आपको जिस ऑप्शन को लगाना है, लाइक मुझे लेफ्ट राइट पे लगाना है तो मैं राइट पे आ गया हूँ। राइट पे आने के बाद आपको किस डायरेक्शन पे लगाना है, तो ये मैंने लगा रखा है डायरेक्शन डाउन पे। आपको जिस पे भी लगाना है, लाइक आपको स्ट्रेट पे लगाना है तो आपको उस पर क्लिक करना है। नीचे की तरफ जाएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा नया मूव स्क्रीन का, जो कि लेटेस्ट अपडेट के बाद आपको यहाँ पर मिला है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस, इस पर क्लिक करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर करेंगे तो आप देखेंगे ये वर्क करना चालू हो गया है। तो ये ऐसे वर्क करता है। मूव अप स्क्रीन का मतलब कि आपको किसी भी स्क्रीन को जूम करके देखना हो तो सिंपली आपको राइट क्लिक करेंगे और आप यहाँ से उसका यूज करके देख सकते हैं। तो सबसे पहला ये कमाल का फीचर यहाँ पर दिया गया है। और जो सेकंड फीचर दिया गया वो है क्विक टूल का जो ऑप्शन था उसको इंप्रूव कर दिया गया है। अगर आप पहले क्विक टूल यूज करते थे तो बहुत मुश्किल से ऑन होता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर क्विक टूल का ऑप्शन को लगा के रखा है, मैं लेफ्ट से ऊपर की तरफ स्वाइप करूंगा तो ये क्विक टूल का मेन्यू भी पूरी तरह से चेंज हो गया है और वो वर्किंग भी फास्ट करने लगा है। तो ये वाला फीचर भी शानदार कर दिया गया है। पर मुझे वो मूव अप स्क्रीन वाला फीचर तो बहुत शानदार लगा। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको इसमें कौन सा अच्छा फीचर लगा। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज like जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।